तो सोशल मीडिया पे एक वीडियो की क्लिपिंग जो है वो वाइरल की जा रही है और कंट्रूवर्सी कोशिश की जा रही है खड़ी करने की जिस उस वीडियो में कविंदर जी को बोलते हुए दिखाया गया कुछ टिपनी राजपूग सभा के बारे में जो अपती जनक है इस वीडियो वाइरल होने के इमिजेटली बात कविंदर गुपता जी ने खुद ही इसकी सफाई में जो है वो अपना वीडियो दिया है और स्टेटमेंट भी दी है जिसमें उन्होंने कहा है कि यह उनकी स्टेटमेंट जो है यह तोड़ बोड के पेश की गई है यह वैसी नहीं है जैसी की वीडियो में दिखाई जा रही है और अगर आप वीडियो को देखेंगे तो उसको देखने से भी लगता है कि उसमें एडिटिंग हुई है और कटिंग एडियो पेस्टिंग हुई है बातिय जनता पार्टी की तरफ से हम आपको यह कहना चाहते हैं कि बात राजपूत सबा की बात है तो यूओा राजपूत सबा पॉब्लिक के इशू को रेज करती है और बारती जंती पार्टी यह समझती है कि जो भी के इशू को रेज तका उसली करता है उसका समान होना जाएगी युवा राजपुत सभा बारती जन्ता पार्टी से कोई दूर नहीं है युवा राजपुत सभा के भी बड़े लीडर्स जो हैं वो बारती जन्ता पार्टी के साथ वावस्ता हैं तालूग रखते हैं हमारे ही बाई और बच्चे हैं जो युवार राजबुत सभा के नाम के उपर जो है वो पब्लिक के इशुज उठाते है ये जरूर हो सकता है कि एजिटेशन का तरीका जो है वो शायद उत्रा अच्छा ना हो एजिटेशन करने के तरीके के उपर बात हो सकती है लेकिन जो भी पब्लिक के इशुज उठाए है अलांकि इस ब्यान में तो कविंदर जी ने खुदी क्लेरिफाइक कर दिया है कि उनका ब्यान इस तरह का नहीं है जैसा की पेश किया जा रहा है मेडिया में लेकिन अगर इस तरह का कोई ब्यान भी हो तो यह समझना चाहिए कि बारतिय जंता पार्टी समाज को तोड़ने म विश्वास नहीं रखती और किसी के ओपर भी जाती टिपनी जो है वो बारतिय जंता पार्टी जो है वो नहीं करती है चाहिए वो संस्था हो या व्यक्ति विशेश हो यह कंट्रोवर्सी विदाउट एनी रीजन खड़ी करने की जो कोशिश की जा रही है हम उसके ओपर आ उनका बारतिय जंता पार्टी पूरी तरह से समान करती है